ईश्वर और ख़ुदा के दर्शन का सरल रास्ता बताने वाले पूज्य संत बाबा उमाकान्त जी महाराज जी ने उज्जैन स्थित अपने जयगुरुदेव आश्रम से 11 अक्टूबर को ऑनलाइन संदेश देते हुए भक्तों को मनुष्य शरीर की महिमा के बारे में बताया। महाराज जी ने कहा कि यह अनमोल मनुष्य शरीर क्यों मिला और इसका क्या महत्व है, इस बात को समझने की जरूरत है और जब सतगुरु मिल जाते हैं तो वो इसका भेद बताते हैं।
आप सभी लोगों को इस मनुष्य शरीर के पाने का मतलब समझने की जरूरत है। मनुष्य जन्म बड़ा अनमोल और सतगुरु मिले तब दिया भेद खोल। पूरा भेद संतों ने इस शरीर के खोले हैं। देखो, शरीर यह अन्य युगों में भी था, त्रेता में भी था, द्वापर में भी था, सतयुग में भी था। सतयुग का तो वातावरण ही अलग था। सतयुग में तो सब योगी विज्ञानी ही होते थे। लेकिन जब त्रेता द्वापर जब आया तो उस समय भी लोग पूजा पाठ कुछ न कुछ करते थे, अपने तौर तरीके से ही चाहे करते थे, अष्टांग योग हठ योग ही करते थे, कुंडलिनियों को ही जगाते थे। जीवात्मा का कल्याण भले न हो पाता रहा हो, लेकिन लगे रहते थे। अब आप भाग्यशाली इसलिए माने जाओगे कि इस समय पर आपको सरल साधना का उपाय मिल गया, संत मिल गए, सदगुरु पूरे मिल गए। अब आप कोई चीज जब पाना चाहोगे तो जिस चीज को पकड़े हुए हो हाथ में, जो आपके दिल दिमाग में भरा हुआ है, उसको जब छोड़ोगे तभी तो आप दूसरी चीज को पकड़ पाओगे, दूसरी चीज आपके दिल दिमाग में आएगी। तो चलो, हमेशा के लिए नहीं, हमेशा के लिए गृहस्थी को मत छोड़ो, बच्चों को मत छोड़ो, पत्नी को मत छोड़ो, पति को मत छोड़ो, लेकिन थोड़े समय के लिए तो उधर से ध्यान को हटा दो। एक घंटे दो घंटे के लिए तो उधर से ध्यान को हटा दो। आप ये समझो कि एक साथ दुई हुए न भुआलू और हंसब ठठा फुलाइब गालू। ठट्ठा के भी हंसो और गाल भी फुला लो, वैसे गाल भी फुला लो, <laughs> ऐसे ठट्ठा के हंसो, तो दोनों काम एक साथ कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता। इसी तरह से जैसे छोटा बच्चा खिलौना पकड़े रहता है हाथ में, जो बहुत छोटा होता है, उसके सामने बढ़िया से बढ़िया खिलौना ला दो, रख दो, अच्छी चीज़ उसके सामने ला करके लटका दो तो उस पर उतना ध्यान नहीं देता है। और जब थोड़ा बढ़ता है, जानकारी होती है कि भाई यह और अच्छी चीज़ है, यह और चमकीली है, तब उसको वो छोड़ देता है, दूसरे को पकड़ लेता है। ऐसे ही बचपना छोड़ो, अज्ञानता छोड़ो और ज्ञान अपने अंदर लाओ। बहुत से लोग अब भी पुराने रीति रिवाज में फंसे हुए, अब भी वही व्रत, वही अनुष्ठान, वही पेड़ पौधे को पूजना, वही मत्था पटकना अब भी बनाए हुए हो। तो भाई एक म्यान में दो तलवार कैसे रह सकती है? हम ये नहीं कहते हैं कि आप अपना रीति रिवाज खत्म कर दो, शादी ब्याह न करो, अपने तौर तरीके से न करो, मुंडन संस्कार न करो। हम ये नहीं कहते हैं कि कोई शांत हो जाए, शरीर पूरा हो जाए तो उसका भंडारा न करो, लेकिन उसी को मत मान लो कि यह हमारा धर्म है या यह हमारा काम है। असला काम तो यह है आपका कि इस शरीर के रहते रहते इस जीवात्मा को अपने घर, अपने वतन आप पहुंचा।